नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Valley view ias academy के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आ, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अपने Current_affairs की इस सीरीज में आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर हम लोग आज डिस्कस करेंगे और यह टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है इन्वायरमेंट टॉपिक को लेकर के। आईपीसीसी का ए आर सिक्स जो रिपोर्ट है वह पब्लिकली अनाउंस कर दिया गया है और इस रिपोर्ट का एक अपने एक अलग ही इम्पोर्टेंस है। चाहे आप वन डे एग्जाम से लेकर के यूपीएससी तक के आप अगर एग्जाम के क्वेश्चन पेपर को अगर एनालिसिस करने का प्रयास करें तो इस प्रकार के जब भी रिपोर्ट आए हैं उससे डेफिनेटली क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसलिए आप ऐसे अंदाजा लगा सकते हैं कि इस टॉपिक की एक अपनी गरिमा है। तो इस टॉपिक को हम लोग पूरे एनालिसिस करेंगे। इसमें ये भी मैं प्रयास करूंगा कि प्री ओरिएंटेड क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस टॉपिक से, उसको भी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से स्टडी करेंगे और मेंस के क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उस पर भी हम लोग डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले मैं यूपीएससी की सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो जीएस पेपर थ्री और उस जीएस पेपर थ्री में इन्वायरमेंट एंड बायोडाइवर्सिटी करके टॉपिक है, उसी टॉपिक से यह रिलेटेड है आपका आ, जो अभी Current_affairs में जो IPCC_AR_6 Report है वो। कुछ दिन पहले डाउन टू अर्थ न्यूज़पेपर में आ, एक रिपोर्ट छपी थी। आ, उसमें बाकायदा यह बताने का प्रयास किया था कि आ, जो लगभग ये जो रिपोर्ट जो आती है आईपीसीसी का, वह रिपोर्ट लगभग ये छः माह, एक साल, दो साल में नहीं आती है। ये रिपोर्ट कभी चार साल, पाँच साल, छः साल आने में इसकी पूरी स्टडी करने के बाद ये रिपोर्ट आती है। तो वो रिपोर्ट लगभग आ चुकी है, आ चुकी थी आ, लास्ट वीक के आसपास। तो वहाँ पर एक पैनल बना था आईपीसीसी का और वह तेरह से सत्रह मार्च के बीच में उनकी बैठक हुई थी और उन लोगों ने यह आइडेंटिफाई किया था कि मतलब जो ये रिपोर्ट आईपीसीसी के द्वारा जो अभी तक जो भी इंफॉर्मेशन जो गैदर किए गए हैं उसको लोगों तक कैसे आ, उसको पब्लिकली अनाउंस किए जाए। एनीवे, आप इस बात को समझ पा रहे होंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि जो आ, जो आईपीसीसी का यह जो रिपोर्ट है वह लगभग बीस मार्च को यह पब्लिकली अनाउंस कर दिया जाता है। और ये जो आईपीसीसी का जो ए आर सिक्स रिपोर्ट है इसने अपनी कुछ बातें कही हैं क्लाइमेट चेंज को लेकर के। और इस वीडियो में हम लोगों को कुल मिलाकर के जानना है कि आईपीसीसी ने क्लाइमेट चेंज को लेकर के दुनिया को क्या इंफॉर्मेशन दे रही है और अब तक जो हम लोग हैं, जो हमारे द्वारा जो क्लाइमेट को पॉल्यूट किया जा रहा है, इन्वायरमेंट को पॉल्यूट किया जा रहा है और हमारी जो किए जा रहे जो भी अनकंडीशनल जो वर्क है और उसका इम्पैक्ट इन्वायरमेंट पर क्या पड़ रहा है। और जब इन्वायरमेंट पर जब इम्पैक्ट पड़ता है तो कहीं ना कहीं नेचर जो है वह हमसे, वह अपने रूप में किसी अलग-अलग तरीके से वह हम लोगों के सामने प्रेजेंट करने का प्रयास करती है। जैसे आप यह महसूस करेंगे कि अनकंडीशनल कभी किसी समय में आप देखेंगे कि रेनिंग ज़्यादा होने लगी, वर्षा ज़्यादा होने लगी। कभी आप देखेंगे कि जो ठंडा का जो मौसम है, कोल्ड मौसम है, कोल्ड ज़्यादा क्यों होने लगा, आइस मेल्ट कैसे होने लगे, कभी टेम्परेचर अचानक से बढ़ने लगा, कभी किसी क्षेत्र में ड्रॉट आ गए। ये क्या है? जस्ट ये क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट हैं। अभी के समय में आप देखेंगे कि एडप्शन को लेकर के बहुत सारी समस्याएं हो रही है, स्पीसीज को लेकर के समस्याएं हो रही हैं। एक डेटा इसी आईपीसीसी के रिपोर्ट के अनुसार लगभग जो 1970-80 के एरा में जितने भी फ्लोरा एंड फाउना थे उसका लगभग इस अ, 2020 के एरा आते आते लगभग उस टोटल आबादी का एक बड़ा भाग, मोर देन 50% हिस्सा विलुप्त हो सकता हो चुका है अभी के समय में। तो यह डेटा कहीं ना कहीं काफी डरावना है और इसको लेकर के अभी जो भी मतलब दुनिया स्तर के जो लोग हैं, या भारत है या जो भी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, चाइना है, रसिया है, जर्मनी है, इटली है, जो मतलब ग्रोथ करते हुए उभरते हुए जो राष्ट्र हैं, इसमें कुछ डेवलप्ड कंट्री भी हैं, कुछ डेवलपिंग कंट्री भी हैं, सारे लोगों का अपना अपना कुछ रोल है। ये आप नहीं कह सकते हैं कि सिर्फ डेवलप्ड कंट्री के द्वारा एनवायरनमेंट पॉल्यूट किया गया है, आ, कार्बन उत्सर्जन किए गए हैं, जिसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया के सामने आ रहा है। आप कभी ना कभी न्यूज़पेपर वगैरह में कहीं ना कहीं पढ़े होंगे या सुनने को भी मिला होगा कि बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं या बहुत ऐसे आइलैंड हैं जो खत्म हो गए, पता ही नहीं चला कि मतलब ये थे अब गायब हो गए। ऐसा क्यों हुआ? जब क्लाइमेट चेंज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज करेगा, तो इससे क्या होगा कि सी लेवल इंक्रीज होगा। जब सी लेवल बढ़ेगा तो ऑब्वियसली बात है कि उससे जो भी कोस्टल एरिया है, चाहे वो सिटी हो, चाहे वो विलेज है, चाहे वहाँ के जो रहने वाले जो लोग हैं, सारे लोगों के लिए समस्या उत्पन्न हो सकती है और वहाँ का एक जीवन अस्थायी रूप से खत्म भी हो सकता है। ये तो मैं पहले की बात बता रहा हूँ। अब मैं बात करूँगा कि आखिर अभी के समय में ये रिपोर्ट क्या कहती है और इस रिपोर्ट के माध्यम से क्या-क्या प्रिकॉशन दुनिया को लेने चाहिए और अभी दुनिया अभी तक क्या कर रही है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि जो conference of party climate change को लेकर के ये होते रहते हैं, जैसे हाल के दिनों में सी ओ पी ट्वेंटी सेवन हुआ था और आने वाले अक्टूबर नवंबर में मेरे ख्याल से यूएई में, अ, सी ओ पी ट्वेंटी एट होने वाले हैं। तो जितने भी इस सी ओ पी होते हैं, conference of party on the basis of, uh, climate change, ये आखिर यही सब रिपोर्ट आते हैं। इसी रिपोर्ट को स्टडी करके वहाँ पर जो सी ओ पी जो मीटिंग होता है, दुनिया भर के देश एक जगह पर बैठते हैं, उनका काम ही होता है कि उस रिपोर्ट का एनालिसिस करना और दुनिया को ये मैसेज देना कि अब जो अभी हम लोग जो वर्क कर रहे हैं इसमें कुछ चेंजेस करने की जरूरत है, कुछ बदलाव करने की जरूरत है। अगर ये बदलाव होंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर सस्टेनेबिलिटी रहेगी, अन्यथा यहाँ पर रहना काफी क्रिटिकल हो सकता है।
आप देखेंगे यहाँ पर द हिंदू का न्यूज़पेपर की कटिंग है, आ, ये 21 मार्च की न्यूज़ है और उसमें ये बोला गया है कि आईपीसीसी का जो सिंथेसिस रिपोर्ट जो आया है वह क्या कह रहा है। तो इसमें अगर मैं आई सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो लोग वन डे एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं तो सबसे पहले आपको आईपीसीसी का मीनिंग पता होना चाहिए, यानी intergovernmental panel on climate change. इसका अगर फॉर्मेशन अगर बात करें तो लगभग 1988 का बात है। 1988 में दो ऑर्गेनाइजेशन, एक W H O, W, sorry, W M O है, मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जिसको बोलते हैं, और एक यू एन ई पी, इन दोनों संस्थाओं ने एक ज्वाइंट पैनल के माध्यम से एक आईपीसीसी का गठन किया, जिसका काम था कि लगभग चार पाँच छः सालों में जो क्लाइमेट चेंज हो रहे हैं और उस चेंज का कारण क्या है और जो चेंजेज हो रहे हैं उस पर किस प्रकार के प्रिकॉशन लेने चाहिए, इस सारी चीजें मतलब आईपीसीसी के नाम कर दिया गया कि आपको एक लिमिट समय के बाद आपको कुछ डेटा हम लोगों के समय प्रेजेंट करना होगा और उसी डेटा के आधार पर हम लोग अपना जो दुनिया है और दुनिया से जो भी बेहतर देश हैं, छोटे देश, बड़े देश, व्हाटएवर जो भी देश हैं, उनके बीच में हम लोग एक मीटिंग करेंगे और मीटिंग में इस सारे रिपोर्ट को रखेंगे और कहने का मुद्दा ये होगा कि हम लोग उस पर काम करने का प्रयास करेंगे। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा, और जेनेवा कहाँ है? स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड की कैपिटल है। अभी यहाँ के जो चेयरपर्सन है होसेंग ली हैं और वाइस चेयरपर्सन है योबा सुकोना इनका नाम है। तो जो भी अगर आप सब में से अगर वन डे का एग्जाम का प्रिपरेशन करते हैं तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो स्टैटिक जो पार्ट है उस स्टैटिक पार्ट को आपको याद रखने की जरूरत पड़ सकती है। ये कुछ डेटा है जो मतलब क्लाइमेट चेंज से संबंधित पब्लिश किए गए हैं। अब यहाँ पर स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा ये 23 का जो A R six synthesis report जो यहाँ पर दिखा रहा है तेईस मार्च का, तो आप इसके और थोड़ा सा नीचे आए तो लगभग आपको देखेगा A R five synthesis report, और फिर और इसके नीचे आए तो लगभग यहाँ पर देखेंगे कि 2007 में ए आर सिंथेसिस रिपोर्ट आया है। तो मतलब आप तो ये चीजें अब तक तो समझ ही गए होंगे कि ये रिपोर्ट जो है वह इजी वे में छह माह एक साल का ये रिपोर्ट नहीं होता है, ये रिपोर्ट काफी लॉन्ग टर्म रिपोर्ट होता है। तो इसकी अपनी एक गरिमा हो और इसके द्वारा जो डेटा दिए जाते हैं वो ऑथेंटिक डेटा होते हैं। इस पर विचार करने की जरूरत पड़ती है इस दुनिया को। अगर इस पर अगर विचार नहीं किया जाए तो बहुत प्रकार के डिजास्टर देखने को मिल सकते हैं। तो लगभग मैं थोड़ी सी अगर डेटा की बात करूं ताकि आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से इस न्यूज को समझने का प्रयास करें कि एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे मैं बात करूं जो A R five synthesis report जो 2014 में आया था, तो इसके बाद से सी ओ पी ट्वेंटी वन हुआ था जो 2015 में हुआ था, इसी रिपोर्ट के आधार पर। उसको मतलब Paris Agreement भी कहा जाता है और उसमें बहुत सारे मतलब एक प्रयास किया गया दुनिया के द्वारा। इस पेरिस सम्मेलन में ही बोला गया था कि जैसे 2015 है, लगभग आने वाले 2100 तक एडी तक लगभग टेम्परेचर जो होना चाहिए लगभग 1.5 डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये 1.5 डिग्री का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि जो भी इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन चल रहे थे, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का जो एरा है, उस एरा में टेम्परेचर जितनी थी उस टेम्परेचर से मात्र 2100 तक वह डेढ़ वन पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसमें बहुत सारे पैरामीटर्स थे, कभी करेंगे चर्चा इसकी आ, Paris Agreement पर। आ, एक अपनी वो अलग टॉपिक हो जाती है, वो ब्रॉड टॉपिक है, उस पर जितना अभी डिस्कस किया जाए तो लगभग मोर देन वन आवर्स लगेंगे कि उसके क्या क्या डिमांड थे, क्या क्या उसकी चीज़ें जो थी उसको समझने के लिए। बस मैं इतने कहने का प्रयास कर रहा हूँ कि इससे संबंधित अगर ये रिपोर्ट आए, उससे संबंधित सीओपी में डिस्कस हुए और उस पर कुछ एक्शन प्लान लेकर के आए गए, तो डेफिनेटली है कि जब अगर A R six synthesis report अभी पब्लिश किया गया है तो आने वाले समय में जो सीओपी जो होने वाले हैं ट्वेंटी एट यूएई में, उससे डेफिनेटली है कि उससे भी कुछ एक्शन प्लान लिए जाएंगे जो आने वाले समय में आपके लिए काफी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि अगर ये जो रिपोर्ट आई है और रिपोर्ट में अगर मेंस ओरिएंटेड जो क्वेश्चन अगर पूछे जा सकते हैं तो इससे यही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि हो सकता है कि आपके जो जो इसके पहले वाला जो रिपोर्ट है ए आर फाइव और ए आर सिक्स के बीच में थोड़ा सा संतुलन करते हुए और कितना बदलाव आया है दोनों रिपोर्टों में और दोनों के बीच में कंपेयर करते हुए आपका एक पॉइंट ऑफ व्यू जानने का प्रयास कर सकता है एग्जामिनर कि क्या होनी चाहिए और दुनिया इस पर किस प्रकार के अभी एक्शन ले रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा इस टाइप के जो मेंस ओरिएंटेड जो क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो आप इसको डेफिनेटली लिखने का प्रयास करें। चूंकि यह अभी के समय में जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज एक बड़ी आपदा है, एक बड़ी समस्या है, तो चूंकि जब इस प्रकार की समस्याएं जब उत्पन्न हो रही है तो इससे एसे राइटिंग में भी क्वेश्चन पूछने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। अभी की अगर बात करें, चाहे ये कुछ कुछ हायरार्की है कि कब से लेकर के, जैसे आईपीसीसी का जो आप 1988 के आसपास इसको बनाया गया, लगभग उसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में क्योटो प्रोटोकॉल आए, फिर एडॉप्शन को लेकर के उस पर बातें कही गई, लगभग जो ए आर फोर रिपोर्ट आया था उसको मतलब टू डिग्री जो 2007 के आसपास आया था, जिसमें उसको नोबल नोबल प्राइज मिले थे, उसमें टू डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को कम करने की बात कहा गया था। वहीं ए ए आर पाँच जो रिपोर्ट आया उसके बाद सी ओ पी ट्वेंटी वन हुए जिसमें Paris Agreement हुए। ये सारा चीजें जो है लगभग मैंने आपको बता दिया। और ये ध्यान रखने वाली बात होती है कि अभी आने वाला जो एग्जाम है कोई, तो जो सी ओ पी ट्वेंटी एट जो क्लाइमेट चेंज को लेकर के होने वाले हैं वह यूएई में होने वाले हैं।
कुछ मुद्दे हैं जो लगभग मैं आपको समरी के रूप में अब तक बता ही चुका हूँ। अब इसको थोड़ा सा जानने का प्रयास करते हैं कि ये क्या है। जैसे मैंने, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि एक रिपोर्ट है और यह रिपोर्ट अभी पब्लिकली अनाउंस किया गया है और इसका मुद्दा कहीं ना कहीं आ, मतलब क्लाइमेट चेंज से संबंधित है। इन्वायरमेंट में किस प्रकार के जो अनकंडीशनल चेंज आ रहे हैं वह किस प्रकार के चेंजेज हैं, इसमें इस रिपोर्ट में अनाउंस करने का प्रयास किया गया है। मेजर पॉइंट क्या है इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं और मुझे लगता है कि अगर ये मेजर पॉइंट जो मैं अभी आपको बताऊंगा, इस पॉइंट को अगर आप अच्छे से समझ लें तो आपका जो अभी जो जिस रिपोर्ट की हम चर्चा कर रहे हैं, इस रिपोर्ट आपके सामने क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। जैसे मैं कहूँ कि अभी के समय में लगभग जैसे पहले वाले केस में जो ए आर फाइव का जो रिपोर्ट आया था, उस ए आर फाइव का जो रिपोर्ट में यह बोला गया था कि 2100 एडी के आसपास जो टेम्परेचर जो होना चाहिए वह टेम्परेचर लगभग 1.5 डिग्री से ज्यादा नहीं होना चाहिए। किसके कंपेयर में? जो इंडियन, जो सॉरी, जो औद्योगिक क्रांति हुए थे, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जो हुए थे, तो उस इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के टाइम से, समझ रहे हैं ना, उसके कंपेयर में 2100 तक का लगभग 1.5 डिग्री से तापमान नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब थोड़ा सा और इसको मैं क्लियरफाई करता हूं कि अगर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के समय में अगर जून महीने के 15 तारीख को अगर तापमान 35 डिग्री था तो 2100 के एंड में ध्यान रखिएगा, अगर एक जून, जून में लगभग 35 से उसमें 1.5 जोड़ दीजिए, यानी साढ़े छत्तीस डिग्री से ज्यादा तापमान नहीं होना चाहिए। जबकि यह डेटा कह रहा है कि 2030 और 35 के बीच में जो आपने जो टारगेट सेट किए थे 1.5 डिग्री जो बढ़ने का, वह अभी 2030 और 35 के बीच में ही पॉसिबल है। तो देखिए ये मतलब ये मामला कितना पेचीदा होता हुआ नजर आ रहा है। अभी के समय में अगर देखा जाए तो लगभग 1.1 डिग्री सेल्सियस अभी तक वार्मिंग, अभी कंडीशन इंक्रीज होते हुए दिख रहा है। और लगभग अगर स्थिति ऐसी ही बनी रही जैसे आज का सिचुएशन है, तो लगभग 2100 के आसपास पहुंचते पहुंचते हमारी टोटल जो आ, अभी के समय में अगर देखा जाए जो टोटल जो टेम्परेचर जो इंक्रीज हो जाएगी वह टेम्परेचर लगभग 3.2 डिग्री के आसपास इंक्रीज हो जाएगी। तो अभी के समय में आप देख रहे हैं कि लगभग अगर 1.5 के आसपास लगभग अगर 2030 और 35 में ये हाल है, और जिसके वजह से मतलब कोस्टल जोन के क्षेत्र मतलब जलमग्न हो रहे हैं, आइस मेल्ट हो रहे हैं, स्पीसीज विलुप्त हो रहे हैं, फ्लोरा एंड फौना को समस्या हो रहा है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड जो भी स्पीसीज हैं उनके लिए मतलब समस्याएं उत्पन्न हो रहा है। तो बताइए कि लगभग 3.2 डिग्री अगर सेल्सियस अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो उस हाल में क्या कंडीशन डेवलप होंगे।
तो यही सारी चीजें। और लगभग अगर बात करें, ये भी इन्होंने इनके द्वारा आईपीसीसी के और जो ए आर जो सिक्स रिपोर्ट है, इसमें ये भी कहा गया है कि ठीक है कि अगर आप इसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं, कुछ अच्छी चीजें करना चाहते हैं, तो ध्यान रखना होगा कि 2030 तक कंपेयर में अभी के समय में लगभग जो भी आप कार्बन का जो उत्सर्जन करते हैं उस उत्सर्जन को लगभग आपको 43% के आसपास डिक्रीज करना होगा। साथ में ये भी ध्यान रखना होगा कि 2019 के बाद जिस प्रकार से कार्बन उत्सर्जन में जो इंक्रीमेंट हुआ है उसको उस लेवल से आपको 60% के आसपास उसको डिक्रीज करने का, उसको कम करने का आपको प्रयास करना होगा। हाल में अगर इनके द्वारा अगर ये भी कहा गया कि अगर इस प्रकार की चीजें अगर नहीं की जाती है तो ध्यान रखने वाली बात है कि मिटिगेशन संबंधित बहुत सारी समस्याएँ, आइस मेल्ट होना, ग्लेशियर मेल्ट होना, सी लेवल का इंक्रीमेंट होना, ये सारी समस्याओं से यह अवगत कराने का प्रयास करेंगे। यही मुद्दा यह है कि आ, कि अभी के समय में जो ग्लोबल वार्मिंग होगा, अभी के समय में अगर 1.1 डिग्री के आसपास भी टेम्परेचर तेजी से राइज हो रहा है, तो इससे भी आप, जैसे मैंने पढ़ा कि सी लेवल राइज करेंगे, आपके जो भी आइस मेल्ट होंगे, सी लेवल इंक्रीज होगा, और इससे संबंधित जो क्लाइमेट चेंज होगा वो होंगे, स्पीसीज यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी पर भी इसका इफेक्ट पड़ेगा। तो इस प्रकार की चीजें लोगों को मतलब यहाँ पर एक रिहेबिलेट करने की जरूरत पड़ेगी। वो जिस आवास में है वहां पर रह नहीं पाएंगे क्योंकि वहां पर समस्याएं उत्पन्न होना शुरू हो जाएगी। लगभग इस पिक्चर को आप ध्यान रखिएगा कि मतलब एक ग्राफिक्स के माध्यम से मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ कि एक बहुत समय जो व्हाइट से जो आप देखेंगे यहाँ पर जो पहाड़ जैसे दिख रहे होंगे, जो व्हाइट वाले जो दिख रहे होंगे वो किसी समय वो आइस हुआ करते थे। जो टेम्परेचर के इंक्रीज होने के साथ साथ वह मेल्ट होकर के उनकी हाइट कम हो गई है। अब उनकी हाइट कम हुई है तो जो आइस था अब वो कन्वर्ट हो गया होगा पानी में, और जब पानी में कन्वर्ट होगा तो दैट मीन्स होगा क्या कि वहां का जो भी कोस्टल एरिया होंगे उस कोस्टल एरिया को वो क्या करेगा, खत्म करने का प्रयास करेगा। जो लैंड वाला पार्ट होगा उस पर पानी आ जाएंगे, लोग वहां पर स्टे नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार की चीजें वहां पर उत्पन्न होती हुई नजर आ रही है। किस प्रकार की चीजें यहाँ पर, जैसे मैंने ये सारे चीजें मैंने आप लोगों को बताया। जैसे अब यहाँ पर थोड़ा सा और जानते हैं कि इस रिपोर्ट ने इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में क्या कहा है कि अगर बात किया जाए तो लगभग लगभग यहाँ पर 40% Indians will face water scarcity by 2050।
लगभग 2050 तक ध्यान रखिएगा कि 40 परसेंट इंडियंस लोगों को पानी की समस्याओं का स्कारसिटी होगा और इस, इसका सामना करना होगा। इतना ही नहीं, बहुत सारी समस्याएँ हो सकती है। इसमें यह भी कहा गया है कि सबसे प्रॉब्लम ये होगा कि जब रेनफॉल की समस्या होगी, वर्षा हो सकता है कि वर्षा ज़्यादा हो हो सकता है कि वर्षा कम होने लगे, ज़्यादा होगा तो फ्लड की समस्या कम होगा तो आपका जो एग्रीकल्चर करने वाले जो किसान हैं उनको समस्या उत्पन्न होगी। मानसून की समस्या देखने को मिलेगा, मानसून का टाइम टेबल खत्म हो जाएगा, कभी मानसून पहले आ जाएगा, कभी मानसून बाद में आ जाएगा, हो सकता है कि किसी ईयर वह मानसून आए ही नहीं, इस प्रकार के। उसके बाद आपके आइस पिघलेंगे, आइस पिघलेंगे तो नदियों का जो जल स्तर होगा वो बढ़ेगा, समुद्र का जल स्तर बढ़ेगा, तो ये भी प्रकार का एक समस्या उत्पन्न होगी। और जो भी इंडिया के जो सिटी हैं, खासकर जो कोस्टल एरिया से संबंधित है, वहाँ पर भी समस्याएँ देखने को मिल सकता है। कोस्टल एरिया के जो लोग ट्रेड करने वाले लोग हैं उनको वहाँ से रिहेबिलिट करने की जरूरत होगी, वो लोग वहाँ पर ईजी वे में नहीं रह पाएँगे। खास करके आप देखेंगे इंडिया के जो भी बेहतरीन सिटी के रूप में जिसको जैसे मुंबई है, कोलकाता है, चेन्नई है, कोची है, पुरी है, इस सारे लोगों पर काफ़ी मतलब खतरे के बादल मंडराते हुए दिख रहे हैं कि इसमें के अधिकांश पार्ट जो होंगे वह जलमग्न होने इनका तय है। एक लगभग एक दो साल पहले भी एक रिपोर्ट आया था और उसमें बोल बोला जा रहा था कि आने वाले जितने भी बड़े सिटी हैं जिनका संबंध कोस्टल क्षेत्र से है वो 2050-60 के आसपास आते आते वो जलमग्न हो जाएगा। उसमें आपका, आप बीजिंग का नाम सुन रहे होंगे, बीजिंग के बारे में भी बताया गया था, मुंबई के बारे में भी बताया गया था, चेन्नई के बारे में बताया गया था, न्यूयॉर्क के बारे में भी बताया गया था। तो लगभग जितने भी फेमस सिटी हैं जो कोस्टल एरिया से आ, उनका बाउंड्री शेयर होता है, तो उनके लिए ये समस्या उत्पन्न हो सकता है। इतना ही नहीं, अगर आपको बात करें तो लगभग लगभग भारत के सिर्फ जो कोस्टल लोग जो हैं, जो कोस्टल क्षेत्र में रहते हैं, कोस्टल क्षेत्र उसको बोलते हैं जो मतलब जिसका बाउंड्री लगभग समुद्र से टच होते रहता है, वहां जो लोग लगभग 35 मिलियंस लोग जो होंगे इनको समस्याओं का सामना करना होगा। तो इस टाइप से लगभग मैं आपको बता दिया कि इस किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। ये कुछ ग्राफिक्स हैं जिसके आधार पर आप समझ सकते हैं कि ये जो आप जहां मैं कर्सर घुमा रहा हूं ध्यान रखिएगा, ये है कि मतलब अभी के समय में कि क्लाइमेट चेंज की कंडीशन जैसे जैसे अब आप राइट साइड में जैसे कर्सर बढ़ रहा है ये बिल्कुल डार्क होते जा रहा है। ये डार्क इस चीज का सिंबल है कि ग्लोबल वार्मिंग बहुत तेजी से बढ़ेगा। और इस क्षेत्र में अगर अब देखिएगा इसमें इस बंदे को, फिर इस बंदे को, फिर और जब उसकी एज सत्तर साल हो जाएगी तो लगभग आप देखिएगा यह बंदा अपना डेवलपमेंट के चक्कर में लगभग इतना ग्लोबल वार्मिंग कर चुका होगा। तो इसलिए मतलब ये कुछ डेटा है जिस डेटा के आधार पर हम लोगों को अभी सोचने की जरूरत है कि हमको अभी के द्वारा जो सिर्फ डेवलपमेंट डेवलपमेंट कर रहे हैं, डेवलपमेंट से ज़्यादा महत्वपूर्ण है अभी के समय में हम लोगों का जो इन्वायरमेंट का जो मुद्दा है उस पर विचार करना, इससे संबंधित बहुत सारी जो भी चैलेंजेज आ रहे हैं उनका अभी डेवलपमेंट से हटकर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन की तरफ मूव करना। क्या क्या सिफारिशें दी हैं इनके द्वारा? सिफारिश किया गया है कि जो भी जीवाश्म ईंधन है उनका कम प्रयोग किया जाए, अभी के समय में कार्बन का कम, कार्बन कम उत्सर्जन किया जाए। इनके द्वारा ये भी कहा गया है कि अभी के समय में आप देखेंगे कि जैसे अब गाड़ी वगैरह चलते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलते हैं, कार्बन उत्सर्जन होता है, तो उसको लेकर के आप इस प्रकार से कुछ व्हीकल लॉन्च किए जाएं जो व्हीकल मतलब बैटरी बेस्ड सिस्टम हो, जितने भी मतलब थर्मल पावर प्लांट हैं जिससे मतलब उसमें से कार्बन उत्सर्जित हुए उनको रोक लगाने का प्रयास किया जाए। ये कुछ सिफारिशें हैं जो लोगों को अभी, लोगों को क्या सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए और सरकार को इससे संबंधित कुछ ऐसे प्रावधान लेकर के आना चाहिए कि ताकि दुनिया में इससे जो अभी का जो एक चुनौती उत्पन्न हो रहा है इस चुनौती को मिटाया जा सके, कम किया जा सके। अब यह है कि जलवायु परिवर्तन को लेकर के क्या क्या रणनीतियों की क्या क्या आवश्यकता हो सकती है। देखिए, जैसे मैं इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसको मैं एक समरी के रूप में आपको बता देता हूँ। जैसे मुद्दा यह है कि जो अभी के समय में जो आपदाजनक जलवायु परिवर्तन प्रभाव से बचना, पहले हम लोगों को ये चीजें अभी जरूरत होगा कि हमें कुछ अपने क्षेत्र को आइडेंटिफाई करना कि कौन सा ऐसे क्षेत्र हैं जो क्षेत्र जलवायु परिवर्तन से ज्यादा संबंधित है, उससे कौन कौन से एक्शन लिए जा सकते हैं, सरकार के द्वारा उस पर काम किए जा सकते हैं, और जो भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो होते हैं उससे संबंधित वहाँ पर जो डेवलप्ड कंट्री हैं उससे डिमांड किया जा सकता है कि हाँ आप मतलब इस क्षेत्र में कुछ डेवलपमेंट का काम करें। उसके बाद ध्यान ये भी रखने की जरूरत है कि जो भी प्रोटेक्टिंग द पब्लिक हेल्थ, कहने का मतलब यह है कि जो पब्लिक का हेल्थ का भी ध्यान रखना हमारा इम्पोर्टेंस है कि जलवायु परिवर्तन जब होता है तो जब हमारी जब हेल्थ ही सिस्टम अगर वीक होती है, जैसे कोरोना आया, अगर जब कोरोना जब आया भारत, तो हमारी हेल्थ सिस्टम अगर अच्छे नहीं होते तो हम उस सिस्टम को फेस ही नहीं कर पाते। तो इस प्रकार से पहले से हम लोगों को अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है। उसी तरह है इकोनॉमिक बेनिफिट्स को ध्यान में रखना है, उसके बाद मिटिगेशन ऑफ सोशल इनइक्वलिटीज का भी ध्यान रखना है, उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का भी ध्यान रखना है कि अगर हमसे जो वीकर कंट्री है उसको हम सहयोग करें और हमसे जो ग्रेटर देन है वो लोग हमारा सहयोग करें। तो कुछ इस प्रकार की अपनी रणनीतियाँ बनानी होगी और रणनीतियाँ बनाने के बाद ही इस प्रकार का हमको सफलता मिलने की उम्मीद है। ये जलवायु आपात क्या है, मतलब तो जलवायु आपात जब आप देखेंगे, चाहे जब आप देखेंगे sea level, species, land, ocean, जब इन पर हर तरीका से समस्याएं जब उत्पन्न होने लगे, जब इनके डेटा जो एक एवरेज डेटा से जब बिलो जाने लगे तो हम ऐसा हम कह सकते हैं कि वहाँ पर जलवायु आपातकाल की स्थिति उत्पन्न हो रही है। अब क्या क्या चुनौतियाँ हैं मतलब अभी के समय में और जो आईपीसीसी के द्वारा जो रिकमेंडेशन दिए गए हैं उसको पूरा करने के लिए क्या क्या चैलेंजेज उत्पन्न हो सकते हैं। तो सबसे पहले इतना ये है कि राजनीतिक इच्छा शक्ति, कहने का मतलब यह है कि अभी के समय में जितने भी चाहे दुनिया के कोई देश हैं, सारे दो देश के जो भी पॉलिटिकल लीडर हैं, सारे लीडर में एक सबसे बड़ी अभी एक प्रॉब्लम दिखता हुआ नजर आ रहा है, वो है वोट बैंकिंग। वो लोग वही करने का प्रयास करते हैं जिसमें उनको करने के बाद उनको आने वाले समय में उनको वोट मिले और फिर से वह एक बार वहां के वजीर आजम बने। तो भी एक प्रकार की प्रॉब्लम है। तो इनकी इस प्रकार की मानसिकता को हटाना पड़ेगा। दूसरा चीज है कि तकनीकी नवाचार, जो तकनीकी नवाचार अभी के समय में जो हम लोग एड्रेस करेंगे क्लाइमेट चेंज को लेकर के, तो एक हमारे साथ साथ ये भी प्रॉब्लम है कि उस वाले काम को हम लोग डेवलपमेंट क्षेत्र में काम करें। तो अभी का सरकार वो काम करती है कि अगर हम कुछ ऐसा काम करें जिससे डेवलपमेंट हो, ऐसा काम हम लोग न करें जिससे सिर्फ और सिर्फ उससे इन्वायरमेंट का काम हो। तो अगर इन्वायरमेंट का काम हो रहा है, डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, तो जो जनता है वो सरकार से क्वेश्चन पूछती है, तो ये भी एक प्रकार का प्रॉब्लम हो सकता है। उसके बाद है कि फाइनेंसिंग वित्त का प्रॉब्लम है कि सरकार अपने जो बजट बनाती होगी उस बजट में ज़्यादा सरकार प्रयास करती है डेवलपमेंट का, तो उसमें अगर एनवायरनमेंट संबंधित प्रयास किए जाने लगे तो उसमें बजट ही कम पड़ जाए। तो सरकार का प्रयास ये रहता है कि वो काम ज़्यादा करना जो जनता फोकस करे, जो जनता के हित में हो। इसी तरह जन जा दूसरा अगला अगला बात यह है कि मतलब पब्लिक अवेयरनेस है ही नहीं, जनता भी मतलब ये लोग अवेयर ही नहीं है कि मतलब इस इन्वायरमेंट का क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है। हम लोग आज भी उसी मानसिकता में जी रहे हैं कि इन्वायरमेंट मतलब क्या, लेकिन आज को अगर आप डेप्थ में स्टडी करें, इस इन्वायरमेंट को समझने का प्रयास करें, तब आपको समझ में आएगा कि अभी वर्तमान समय में सबसे बड़ी जो आपदा है वह आपदा है जन जागरूकता। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय सहयोग भी काफी महत्वपूर्ण हो जाती है कि यह अपने आप में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, हम दूसरे का सहयोग करें, दूसरा हमारा सहयोग करे। तो आगे का रास्ता कहने का मतलब है आईपीसीसी के जो रिकमेंडेशन है उसको ध्यान रखना होगा, सरकार के जो अपने रणनीति में कुछ बदलाव किए जाने होंगे, सरकार के द्वारा कुछ ऐसी पॉलिसी लेकर के आनी होगी जो डेवलपमेंट के साथ साथ इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन का भी ध्यान रखे। इस प्रकार का भी प्रयास किए जाने चाहिए कि जो भी सीओपी के माध्यम से जो भी वहाँ पर जो गोल सेट किए जा रहे हैं उस गोल को हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल स्तर पर नहीं जबकि उसको डिसेंट्रलाइज करने का प्रयास किया जाए। जैसे नरेंद्र मोदी साहब अगर सीओपी मीटिंग में जाते हैं तो वहाँ पर जो कमिटमेंट करते हैं तो यहाँ पर सेंटर में आकर के एक प्लानिंग की जाए और उस प्लानिंग करने के बाद जितने भी स्टेट हैं उस स्टेट को यह मैसेज फॉरवर्ड किया जाए कि इस प्रकार के आपको एक्शन प्लान किए जाने चाहिए। क्या इस प्रकार की चीजें की जाती है? हाँ, की जाती है, लेकिन जितनी स्तर तक की जानी चाहिए उतने स्तर तक ये चीजें नहीं हो पाती है। इस, इससे संबंधित यूपीपीसीएस और, अ, एनटीपीसी में भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ध्यान रखिएगा यह टॉपिक काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को यह न्यूज काफी महत्वपूर्ण लगा होगा। इसमें जो भी अगर आपको क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। मेरा प्रयास रहेगा कि मैं डेली बेसिस पर एक दो न्यूज आपको, आ, आपके लोगों के समक्ष मैं वीडियो के माध्यम से पहुंचाता रहूं, लेकिन हो सकता है कभी-कभी मैं नहीं आ पाऊं आप लोगों के समक्ष, तो इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। मेरा प्रयास रहेगा कि आप लोगों के समक्ष निरंतर मैं बना रहूं।